दिल्ली के ओल्‍ड राजेंद्र नगर में हुए हादसे में, जिस हादसे में तीन छात्रों की मौत हो गई थी, इस हादसे के बाद जो यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं वो छात्र इंतजार कर रहे थे अपने हीरोज के रिएक्शन का, vikas divyakirti और अवध ओझा का। जी हाँ, सोशल मीडिया पर ये दोनों ही चेहरे बहुत वायरल हैं और छात्रों के बीच काफी लोकप्रिय भी हैं। जो छात्र थे बेहद निराश थे, उदास थे, दुखी थे कि उन्होंने अपने तीन साथी छात्रों को खो दिया और इतने बड़े हादसे पर vikas divyakirti और अवध ओझा मौन हैं। लेकिन अब मौन टूटा है vikas divyakirti का। vikas divyakirti जिनके एक सेंटर दृष्टि जो मुखर्जी नगर में वर्धमान मॉल के बेसमेंट में चलाया जा रहा था, उस पर भी एक्शन हुआ, वो भी सील हुआ और अब vikas divyakirti का रिएक्शन आया है। सबसे पहले vikas divyakirti ने अपने रिएक्शन के लिए देरी पर माफी मांगी है। उन्हीं के शब्दों में जो उनकी दृष्टि आईएएस की वेबसाइट पर ऑफिशियल प्रेस रिलीज में जो उन्होंने लिखा है, देरी से जवाब देने के लिए क्षमा मांगी है, तीनों ही बच्चों के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त की है और श्रद्धांजलि अर्पित की है, परिवार को आश्वासन भी दिया है। इसके बाद उन्होंने बिना किसी मगर के लिखा है कि जो विद्यार्थी प्रदर्शन कर रहे हैं उनका वो प्रदर्शन पूरी तरह न्याय संगत है, लेकिन साथ ही उन्होंने सिस्टम की खामियों को भी उजागर करते हुए एक लंबा चौड़ा लेख लिखा है। क्या लिखा है आपको बताते हैं। इसमें वो लिखते हैं कि विद्यार्थियों का रोष बिल्कुल सही है, न्याय संगत है, लेकिन इस रोष को सही दिशा मिलनी चाहिए। क्या है सटीक दिशा? कि सरकारी जो सरकार है वो कोचिंग संस्थाओं के लिए जगह मुकम्मल करे, जगह मुकर्रर करे, निर्धारित करे कि किस जगह पर कोचिंग सेंटर्स होने चाहिए। सरकार प्रॉपर डायरेक्शंस लेकर आए, प्रॉपर गाइडलाइंस लेकर आए और वो सरकार के साथ सक्रिय सहयोग के लिए तैयार है। वो इस प्रेस रिलीज में लिखते हैं। कानून में क्लैरिटी नहीं है, उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया है। लिखा है कि डीडीए, MCD और दिल्ली फायर डिपार्टमेंट के जो नियम हैं उनमें असंगति है। Delhi master plan 2021, national building code, Delhi fire rules और यूनिफाइड बिल्डिंग बायलॉज के प्रावधानों में भी काफी कॉन्ट्रडिक्शंस हैं। कोचिंग संस्थानों के लिए स्पष्ट प्रावधान नहीं बनाए गए हैं। उन्होंने अपनी तैयारियों का ब्यौरा दिया। उन्होंने बताया कि किस तरह से उनके सेंटर्स में बाकायदा एक पोस्ट है फायर एंड सेफ्टी ऑफिसर्स की। छात्रों को ये बताया जाता है कि जिस रूम में वो एंटर कर रहे हैं, जहां वो पढ़ रहे हैं, वहां पर दो दरवाजे हैं, एक एंट्री के लिए, एक एग्जिट के लिए। उन्होंने ये भी कहा है कि किस तरह से उनके जो सेंटर्स हैं वहां पर और वो खुद भी छात्रों की सेफ्टी को लेकर सजग रहते हैं, सतर्क रहते हैं। लेकिन उन्होंने ये नहीं लिखा कि उनका एक सेंटर दृष्टि द विजन, उस पर ताला क्यों लगा, क्यों वो बेसमेंट में चलाया जा रहा था। इसके अलावा उनका जो ये सेंटर है उसके लिए प्रशासन ने साफ कहा है कि वो मास्टर प्लान 2021 का उल्लंघन करता है।
प्रशासन की ओर से कहा गया कि उनके सेंटर को नोटिस भेजा गया कि वो बेसमेंट में क्यों चलाया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी उसका कोई जवाब नहीं आया। नोटिस के मुताबिक दृष्टि के सेंटर के पास फायर डिपार्टमेंट से एनओसी भी नहीं था, इसलिए इसे सील कर दिया गया। vikas divyakirti ने अपने संस्थान के पक्ष में तो ये लिखा है कि दिल्ली नगर निगम की कार्रवाई स्वागत योग्य है, लेकिन उन्होंने ये नहीं लिखा कि उनका सेंटर सील क्यों किया गया, उनका सेंटर बेसमेंट में क्यों चलाया जा रहा था, इसको लेकर कोई सफाई नहीं है। स्थायी समाधान उन्होंने जरूर दिया है, कहा है कि सरकार प्रॉपर गाइडलाइन बनाए इसके लिए और उसमें वो एक्टिव पार्टिसिपेशन के लिए, सक्रिय सहयोग के लिए तैयार है। अपील की है कि सरकार दिल्ली में तीन चार क्षेत्र ऐसे चुन ले जहां पर सरकारी जो कोचिंग सेंटर्स, माफ कीजिएगा, वो चलाए जा सकते हैं। सरकार अगर क्लासरूम्स, लाइब्रेरीज, हॉस्टल अगर खुद तैयार कराएगी तो फिर बच्चों की पढ़ाई में ज्यादा खर्चा नहीं आएगा, वो ये बता रहे हैं। ये प्रतिक्रिया उनकी अंतिम प्रतिक्रिया नहीं है। उनका मानना है कि जो इस विषय में कॉम्प्लिकेशंस हैं, उन कॉम्प्लिकेशंस को एक्सप्लेन करने के लिए वो जल्द ही एक वीडियो के वीडियो को लेकर सामने आएंगे, यानी कि डिटेल डिस्क्रिप्शन होगा या कोई आर्टिकल वो रिलीज कर सकते हैं, कोई लेख लिख सकते हैं, या फिर वीडियो के जरिए वो जो तमाम जटिलताएं हैं, जो कॉम्प्लिकेशंस हैं, उनको सामने रख सकते हैं। ओल्ड राजेंद्र नगर में यह हादसा 27 तारीख को हुआ था, शनिवार को, जहां तीन मेधावी छात्रों की जान चली गई थी और तब से ये छात्र अपने हीरोज के रिएक्शन का वेट कर रहे थे। vikas divyakirti अब सामने आए हैं, उनकी खामोशी टूटी है और उन्होंने बजाय इस पर सफाई देने के कि उनके सेंटर्स में इस तरह नियमों की अवहेलना क्यों हो रही थी, ऐसी कौन सी मजबूरी थी कि जो वो इतना सतर्क सजग रहने का दावा कर रहे हैं, उनके सेंटर में उस नियम का उल्लंघन किया गया था, उसको लेकर उन्होंने कुछ नहीं किया, कुछ नहीं कहा, कुछ नहीं बताया, बल्कि सरकार को ही सलाह दे दी कि आप कदम उठाएं, आप गाइडलाइंस बनाएं, आप तीन चार जगह चुने, वहां पर कोचिंग सेंटर्स चलाएं और फिर आप लाइब्रेरी, हॉस्टल्स, क्लासेस इसके लिए तैयारियां करें, इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करें और ताकि छात्रों को सस्ती पढ़ाई मिल सके। तो ऐसे में सवाल तमाम उठ रहे होंगे आपके मन में भी, तमाम दर्शकों के मन में भी। आपके मन में जो भी सवाल उठ रहे हैं उनको जरूर यहाँ पर साझा कीजिएगा। लेकिन बड़ी बात यह है कि इतना समय लग गया क्या इस एक्सप्लेनेशन के लिए, और उस पर भी अभी ये कहा जा रहा है कि वो एक डिटेल डिस्क्रिप्शन के साथ एक बार फिर सामने आएंगे, क्योंकि सिस्टम में बहुत खामियां हैं, उन खामियों को समझना बेहद जरूरी है। सिस्टम में किस तरह से खामियां हैं उसको लेकर हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। एक बार फिर मैं आपको बता दूंगी कि इस तरीके से वहां पर जो कोचिंग सेंटर था उसमें बेसमेंट जिसके लिए इजाजत मिली थी स्टोरेज की, वहां पर लाइब्रेरी चलाई जा रही थी, वहां पर पानी भर गया। पानी सड़क पर कैसे भरा? सड़क पर ना भरता तो पार्किंग में नहीं आता, पार्किंग में नहीं आता तो वहां से बेसमेंट में नहीं जाता और फिर वो तीन छात्र आज जिंदा होते। ये सवाल अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण बना हुआ है।
छात्रों के जो परिवार वाले हैं वो इन्हीं सवालों से दो चार हो रहे हैं, साथ ही तमाम वो छात्र भी जो यूपीएससी की पढ़ाई कर रहे हैं। सिस्टम को बेहतर बनाने के लिए ये छात्र सिस्टम का हिस्सा बनते हैं, लेकिन बड़ी बात है कि सिस्टम में जो खामियां हैं आखिरकार वो दूर कौन करेगा, वो खामियां ठीक कैसे होंगी अगर हर कोई एक दूसरे पर खामियों को लेकर दोषारोपण करता रहेगा।